हेलो दोस्तो मैं हूँ कविराज और आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल ABC कोचिंग यूटूब चैनल में दोस्तो इस वीडियो में कक्षा दस्वी साइन्स का मोश्ट भी भी आई इंपोर्टेंट कोशन बताने वाला हूँ जो कि आपके बोर्ड एक्जाम के लिए काफी जाधा इंपोर्टेंट है साथ ही दोस्तो इस वीडियो में सल्यूशन भी आपको बताते जाओंगा इसलिए दोस्तो आप लोग अपने कॉपी में नौट करते जाएगा और साथ ही इस वीडियो को आप लोग अंतक देखका जाएगा जैसे परतिरोध का मान बदल जाता है जैसे धारा का सही सही मान नहीं प्राप्थ होता है अर्थात एक साथ कई मान बदल जाता है इसलिए तापकरम को अचर रखा जाता है ठीक है चलिए अगला कुशिन है कि यदि किसी विदुत बल्ब के तंतु का परतिरोध 1200 ओम है तो यह बल्ब 220 वोल्ट सुरोट से कितनी विदुत धारा लगेगा यानि किलेगा ठीक है यह जो कुशवाल आपका दो नमर आप देख रहे हैं यह जो एक नॉम्रिकल है जो कि आपका जो है विदुत चैप्टर से पुशा गया है जिसमें कि आपको नॉम्रिकल के रूप में दिया जाता है ठीकर यहां पर जो सवाल है यहां पर जो इसका आंसर आपको बताना है कि आपको सबसे पहले ऑल्म के नियम के अनुसार में अbonके प्टा क्या होता है आर होता है आई ब्रावर भी बटा क्या होता है आर होता है ठीक है ओम के अनुसार विभांतर बटा यह परतिरोध ठीक है तो आपको क्या करना है दूसरा बीस बटा लिखेंगे बारा सो इसको अगर भाग देते हैं तो 0.18 प्रकार से आपको जो है नॉम्रिकल बनाना है चलिए अगला कुशन आपका फिर से नॉम्रिकल दिया गया है जिसमें यहां के पुशा कह रहा है कि पांच ओम एवं बीस ओम के परतिरोध को को पार्शव करम में जोडने पर सम्तुल परतिरोध की करना करें देखिए 1 प्लस 1 बाई R2 होता है ठीक है तो दो परतिरोध दिया गया है तो वो एक बटा 5 प्लस एक बटा 20 आपको योग कर देना है उसके बाद अगर योग करते है तो 4 यहां पे हो जागा उसके बाद कितना 5 बटा 20 हो जागा इसको हम कटाएंगे 1 बटा 4 यानि कि R का जो मान होग में इक दूसरी को परतिखेद जो है क्यों नहीं करती है तो इसका अगला कुछेंड है कि यहां अब्षिणी का नियम लिखें देगी दोस्तों आपको मैंने अफ लाइन क्लास में कि फ्लेइमिंग की वामहस्त का नियम और दख्शनी अश्त का नियम इस पार गॉड़ defake और इस L attain देखें आपको सबसे पहले यहां पे फ्लेमिंग के वामहस्त के बारे में बताना है लिखना है कि फ्लेमिंग के वामहस्त का नियम उसके बाद लिखना है कि अपने बाए हाथ की तरजनी मधिमा और अंगुठी को इस परकार फलाए की वे एक दूसरे पर लंबवत हो तयदी तरजनी छेत्र की दिशा और माधिमा धारा की दिशा परदसित करे तो अंगुठा चाला की गती की दिशा की ओर संकेत करेगा उसके बाद जो दोस्तों आप यहां पर देख पा रहे हैं यह जो है फिलेमिंग की वामहस्त का यहां पर चित्र को दरसाए गया है निर्देश दि जो कि आप यहां पर ग्राप के अनुसार इस तरीके जो भी आप लोग परदसित कर सकते हैं आगे आपका यहां पर बताना है कि फिलेमिंग के दक्षनी हस्त का नियम उसी परकार बताना है जिस परकार से वामहस्त के बारे मैंने बताया है तो उसमें लिखना है कि यदि हमन या यदि आपने दाहिने हाथ की तरजनी माधिमा और अंगुठे को एक दूसरी के लंबवत इस प्रकार इस्थित करें कि तरजनी छेत्र की दिशा तथा अंगुठा चाला की गति की दिशा की ओर संकेत करें तो माधिमा चाला में प्रेरित धारा की दिशा को परदर्शित कर तो देखें दक्षणि हस्ध है है और आप यहां पे देख पाए tut सफ के दिशा प्रदस्ट कर रहा है और तरजनी जो है वह चालक में प्रेटी धारा की दिशा को प्रदस्ट कर रहा है इस परकार चाप गरा भी यहां पर दर्शा सकते हैं तो आप यह वाला गराब जो है पिक्चर बना देज़ेगा आपको फूल माक्ष मिल जाएगा चिके फ्लेमिंग की वाम हस्ट के नियम से भी नहीं है तो आन्सर इस प्रका लिखना है कि दक्षनी हस्ट अनूश्ट निया में अंगुठे की दिशा विद्धुधारा की दिशा की ओर संकेत करता है जबकि दक्षनी हस्त अनुष्ट नियम में अंगुठा विदुद धारा की दिशा एवं अनी अंगुलियां जो है चालक के और चुमिकी छेत्र की रेखाओं की दिशा जो है परदसित करती है चिक है आगे अगला कोशन आपका यहां पर पूशा जा रहा है सात्वा नंबर जो कि मैं पहले भी आपको बता था और मॉडल सेट में यह कोशन दिया गया है तो आप देखें यहां पर कोशन पूशा जा रहा है कि किसी कुंडली में विदुद धारा प्रेरित करने के विभीन धंग अस्पस्ट करें तो इसका अंसर इस प्रकाल लिग देना है कि कि किसी कुंडली पहले देना है कि चुंबक एवं कुंडली के बीच आप वेक्षित गती उत्पन करके तिसरा कुंडली के समीप रखें चालक में धारा का मान बदल करके इस प्रकार से आपको आंसर दे देना है चले अगला कोशन देखें यहाँ पे कोशन पूशा जा रहा है कि फ्यूज क् है यह परिभास आमा को दो नमरिया भी पूछा जा सकता है ठीक है आप इसको अच्छे से याद कर लिजीगा यहाँ पे पूछा गया है कि फ्यूज क्या है इसे विदुद परिफट में किस तार द्वारा और किस करम में जोड़ा जाता है तो इसका लिखना है कि फ्यूज एक सुरक्षा की युक्ती है या ऐसे तार का टुकड़ा होता है जिसके पदार्थ की पर्ति रोगधकता बहुत अधिक होती है और उसकी गनलांग बहुत कम होता है ठीक है उसके बाद जो यहाँ पे कोशन पूछा गया है कि इसके विदुद परिफट में किस तार द्वारा कि इसक्रम में जोडा जाता है तो उसके बारे में भी आपको यहाँ पे बताना है कि इसे विदुद परिफट में विदुद में तार यानि कि घर्मतार द्वारा सुरेनिक्रम में जोड़ा जाता है ठीक है तो यह आपको इस प्रकार से अंसर देना है ठीक है अगला कुशन देखिए नौन नमबर है यहापे कुशन पूशा जा रहा कि घ्रेलू विदूत परिपतों में अती भारण से बचाव के लिए क्या सावधानी बरतनी चाहिए तो पहला लिए देना से गुजार कर जो है उत्तारों को जो है गुजारनी चाहिए अगर मानखिले पीबीसी के अलावा कुछ और दे देते हैं तो हो ना हो कभी फोल्ड हो जाता है तो नुकसान दे हो जाएगा ठीक है उसके बाद दुसरा पार लिए दना है कि विदूत परिपत में फ्यूज ल यह है कि दो किलो वार्ट सकती अनु मान तांक का एक विदूत तंदूर किसी घरेलू विदूत परिपत 220 वोल्ट में परचालित किया जाता है जिसका विदूत धारा अनुम तांक 5 एमपियर है इससे आप किस परिणाम की अफिक्षा करते हैं अस्पस्ट करें तो देखिए तो यहां पर पर जो दिया गया है यह विदूत शकती जो दिया गया है वो 2 कillowarpt दिया गया है तो यहां पर क्या गहरेंगे दो 1-100 बराबर क्या हो जागा 2000 वाट हो जागा और वोल्ट जो दिया है वो कितना दिया है 220 वोल्ट दिया है तो देखिए धारा का जो फर्मूला होता है पावर बटा होता है भी यानिक ठीक है यानिक शक्ति बटा जो होता है वोल्ट होता है तो आप क्या करेंगे 2000 वटा 220 करेंगे इसकाम भाग देते हैं तो 9.09 एंपियर हो जाएगा ठीक है उसके बाद आपको परिवासय का नुरूप जो है थोड़ा सा बता देना है कि चुकि 5 एंपियर से अधिक धारा पर वावित हो रही है इसलिए फ्यूज ही गल जाएगा फल्सरूप परिपत भंग हो जाएगा और विदूत तंदूर नस्ट होने से बच जाएगा ठीक है चलिए अगला कोशन आपको यहाँ पर देखे यह कह रहा है कि दिये गए चित्र के अधार पर नमांकित प्रस्नों के उत्तर दें तो देखे दोस्तू मैं आपको यहाँ पर कहना चाऊंगा कि यह जो आप पिक्शर देख रहे हैं आप मारे इसकीर पर यहाँ पर पिक्चर देख रहे हैं 11 नंबर का इसको आप लोग जो है अच्छे से याद कर लिजे क्योंकि यह पिक्चर आपका कंफर्ण बोर्ड एक्जाम में आने वाला है क्योंकि यह विदूत से समंदित है और विदूत चैप्तर से जो आपका एक पिक्चर आपके बोर्ड एक्जाम में पूछा जाएगा तो चलिए मैं इसका अंसर बता देता हूं देखें यहाँ पर प्रस्ण पूछा जारा कि चित्र का उप्यूक्त नाम लिखें तो यह जो चित्र है यह कौन सा है विदूत मोटर का है तो यह क्या हो ज चलिए उसके बाद तिसरा में कहता है कि किस तरह की उर्जा का उपकरण द्वारा परिवर्टित की जाती है तो देखें विदूत मोटर किस तरीके उर्जा परिवर्टित करता है तो विदूत मोटर जो है यह विदूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में परिवर्टित करती विदुत रोधी तामबे के तार को अणेक चकरों से लपेट कर बनाए जाती है यानि कि आर्मेचर जो है ये क्या होता है कि लोहे के धाचे पर विजुत रोधी तारों के तार्च जो है अनेक चक्रों से लपेट कर जो है आर्मेचर को बनाए जाता है ठीक है चलिए अगला कोशन आपका बारा नंबर है जो कि यहाँ पर आप हमा बोर्ट इग्जाम में आने का काफी चांस है बहुत जादा चांस इसलिए आप इसको रट लिजेगा अधात वर्धिनिता किसे कहते हैं या क्या है तो इसका अंसर लिख देना है कि धात्वों को हतोडे से पीट कर चादरे बनाई जाती है यानि कि पतली चादर बनाई जा सकत है धात्वों के इस गोन को जो ही अधात वर्धिनिता कहते हैं जैसे कि सोना चांदी सोना को जो है ठोक ठोक कर यानिक उसको पीट कर पतली चादर बनाया जा सकता है तो इसका दोगो धारन जो है आपका सोना चांदी हो जाएगा चलिए अगला यहां पे कोशन या 13 नंबर पुशा जाला है कि कारण बताइए कि धातु क्यूं विदुत धारा संचालित करती है तो इसका अगला कुशन है किरेलवेट ट्रैक को जोड़ने के लिए योगिक एक्स और तथा अलमूनियम का उपयोग होता है यदि योगिक एक्स को पहचाने अभी किरिया का नाम दे इसक पहला हो जागा एक्स योगिक को पहचाने तिसका नामिक देना आपको आपको आइरन तो यह आपका यहाँ पर तिसरा कुशन यह पूछ रहा था कि इसका रसानिक समीरकल निक है तो रसानिक समीरकल देना तो यहाँ पर देखे दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि यह जो कुशन साब देख रहे हैं यह आपके बोड इक्जाम के लिए काफी इंप्रोटन्ट है इसका रसानिक समीरकल निकना है तो देखे यह जो अभिकरिया का नाम है तो अभिकरिया का नाम में आपको थर्मिट अभिकरिया लिख देना है तो यह जो अभिकरिया है और इसका जो रसानिक फर्मूला देना है तो रसानिक फर्मूला इस प्रकार देना है कि अगला कोशन देखे 15 नमबर यहां पर कोशन यह पूशा जा रहा है कि तामबे के मलीन बर्तनों को निम्बू या इमली के रस साब किया जाता है कारण बताए क्यों साब किया जाता है यह बताना है तो इसका इस प्रकार देना है कि तामबा पर चारी कापर कार्बोनेट की हरी परत बन जाने के कारण उसका रंग मलीन हो जाता है जब तामबे के मलीन बर्तन को निम्बू या इमली के रस साब किया जाता है तो निम्बू या इमली में उपस्तित अमली पदार्थ चारी कार कापर कार्बोनेट से अभिकिरिया कर उसे तामबे के बरतन से अलग कर देता है जिसे बरतन साफ होकर चमकने लगता है खटे पदार्थ छारिय कापर कार्बोनेट को हटाने में सक्षम होता है इसलिए खटे पदार्थ बरतन को साफ करने में प्रभावी होता है तो इस प्रका तारण बताईए देखिए गर्म जल का जो टैंक है उसके बनाने के लिए तामबे का उपयोग किया जाता है तो यहां पर यह बताना है कि तामबे का उपयोग क्यों किया जाता है और इस पात का उपयोग क्यों नहीं किया जाता है यानि लोहा का उपयोग क्यों नहीं किया जा लेकिन लोह अर्था का का उपियोगं नहीं किया जाता है ठीक है पारा या पारद के एक मुख्य-आइसक का नाम आवन शुत्र लिखे हैं इस आइसक को किस विधी द्वारा धातु आकशाइड में ब़रा जाता है पारा धातु को उसके अाईस्क से निसकर्शन में पर्यूग्त स्मुखरन को लिखे तो देखे यह जो पारा है पाराके मुखे आइस्क का नम बताना है तो मुखे आइस्क आक क्या हो जागा यह आपका सिर्नेबार हो जागा और इसका जो formula है वो क्या हो जागा HGS हो जागा ठीके उसके बाद यहाँ पर question यह पूछा जा रहा है कि इस IS को को किस विधी दुआरा जो है धातु oxide में परविवति किया जाता है तो यह आपको बताना है कि इस IS को को भरजन विधी दुआरा धातु oxide में बनला जाता है ठीके उसके बाद इसका समीकरण पूछा जा रहा था इसका समीकरण इस पर कालिग देना है कि 2HGS plus 3O2 तिरचीन उसके ऊपर आपका उस्मा परवावित करना है उसके बाद हो जागा 2HDO plus 2SO2 ठीक है उसके बाद आपको दुसरा formula लेना है कि 2HGO उस्मा जो है इस पर परवावित करें तो उसमा के साथ प्रावित करेंगे तो यह हो जागा 2HG प्लस O2 तो यह आपका संकान हो जागा ठीक है चले अगला कुशन दिखे दोस्तों यहां पे जो कुशन पूछा गया यह नमांकी चित्र पूछा गया है कि धात्वों को जो है धात्वों में चालकता का गून परकट क पिक्शर ने के लिए के गया परियोगों के चित्र में संक्ःाकिंत भागों का नाम लिखे तो यह दो दिखिए कर insufficientाएं यहां पर लैम्र का है तो सबसे पहरा एक नमर्ब हो जागा यहां पर लिख सकते हैं या काटी लिख सकते हैं उसके बाद पाच्वा यह क्या होगा बर्नर हो जागा क्योंकि यह जो lamp क्या है यह burner है त्वो है पाच्वा हो जागा बरनन हो जाग इस तरह के साफ जो है नमांकित चितर बनाएंगे टिके चलें अगला question यहाँ पर देखें अगला question भी question जो है नमांकित है तो यहाँ पर पूशा जा रहा है कि चितर में धातू की लवन विलियन के साथ अधिक किरिया सिल धातू की अभिकिरिया को दरसाया गया है A, B, C, D, E को नमांकित करें तो यह जो आकरती आप हमारे इश्किन पर देख पा रहे है यहाँ पर जो कोशन यह आकरती का जो दिया गया है इसमें जो करम शंख्या दिया गया है A, B, C, D, E तो इसका नम आपको बताना है तो देखे, यह पहला जो आप देख रहे है यहाँ पर A नमर जो पहला देख रहे है यह कहां पर है? देखे, इस जगह है तो इसका क्या हो जागा? यह क्या एक धागा है A number क्या है ये एक धागा है B number क्या है जरा ध्यान देजेगा B number क्या एक प्रक्नली है तो ये क्या हो जागा B number आपका प्रक्नली हो जागा C number क्या हो जागा ये कार्क हो जागा और D number प्रक्नली स्टैंड हो जागा और E number जो है E number जो हजागा वो क्या होगा वो तामबे का तार होगा जो की प्रक्नली के अंदर यहाँ पे डाला गया है तो इस तरह किस जो है आपको नमाकित कर देना है ठीक है चलिए अगला question आपका देखें यहाँ पे 20 number है कहता कि तामबे की विदूत अब घटनी परिश्क A, B, C, D िछे तक जो दिया गARE इसका नमा आपको बताना तो A number जो यह क्या हो जागा यहाँ पे जो दिया गया है ठीक है यह जू दिया यहाँ यहाँ पर यह हो जा 네 बी नमबर क्या हो जागा बी नमबर जो है पलस में रहता है तो यह एनॉड हो जागा के थोड मैनस में रहता है यह नमबर जो है लक्रोनिक का मैनस है तो यह जागा एनॉड हो जागा उसके बाद सी नमबर जो है सी नमबर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं यह हो जागा अमल अगला जो है देखते हैं कोशन यहाँ पे पूशा जा रहा है इसमें भी नमांकित है चीतरी के अनुसार आपको बताना है कि दियागे चीतरी में लवन के विलियन की चालाकता का परियोग दिखाया गया है A B C D एवं E की नमांकित करें तो देखें यहाँ पे जो आकरती दी यह थोड़ा सा अलग है और उसमें भी दुधारा परवावित की गई है तो देखें यह जो यहाँ पे कोशन पूशा गया है जो की आकरती आप देख पा रहे है यहाँ पे A नमबर जो है यह A नमबर बल्व है तो यह A नमबर जो है आपका यहाँ बल्व हो जागा बी सिर्फ बीकर सकते हैं लेख सकते हैं इस प्रकार से आपको इसको नमांकित कर देना है टिक है अगला कुछा जारा है कि कि प्रिशी धातू के तनू H2SO4 अमल से अभी किरिया कराई जाती है और सरजित गैस को चित्र में दिखाई विधी कुछे एकतर किया जाता है तो नमांकित में उत्तर दे तो देखें नमांकित में उत्तर देना है सबसे पहला पॉर्णिक देना है कि गैसों का नाम बताईए एकतर करने की विधी का नाम बत एकतर किया रहा है इसको कहते हैं आधो-मुखी, ठीकें, आधो-मुखी कहते हैं जिसमें कि एक यहां पे प्रखनली पाइप, नुमाल लगा जाता है एक बरनर के अंदर डाला जाता है उसके बाद तीसरा है पे पुछा गया थे क्या गैस जल में विले अत्वा विले नहीं है तो इसमें क्या करना है कि यह जो है gas जल में विलेड नहीं है ठीक है आप देखी रहे हैं आप इसके पर देख पा रहे हैं यह जल में विलेड नहीं यह जो पूरी तरह से स्वातंत रहे है देखें यह पूरी तरह से स्वातंत है ना उसके बाद जो है चौथा पॉइंड कहरा था कि यह जो gas का रसाइंग सुतर है तो देखिए यह जो gas कौन सा था hydrogen था hydrogen का formula क्या होता है h2 होता है तो चलिए अगला question देखते हैं अगला question यह पोशा गया है कि carbon के दो गुंधर्म कौन से हैं जिनके कारण हमारे चारो और carbon योगिकों की विसाल संख्या दिखाई देती है इसका दिखते हैं कि carbon योगिकों की विसाल संख्या होने के निमांग की दो कारण है पहला carbon योगिकों में स्रिंखलन गुंध का होना दूसरा दिन है carbon की चतुह संख्या गुंध का होना ठीक है चलिए अगला question 24 नंबर जो कि यहाँ पे देखिए यह जो है electronic बिंदू की सनच सनचना के बारे में कहा गया है देखिए यह सभी important question है 24 नंबर जो आप देखेंगे आप इसको अच्छे से समझेगा कि यहाँ पे electronic जो बिंदू दी गई है किस तरीका से जो है किस तरी जो है इसकी सनचना की गई है इसको समझेंगे ठीक है यहाँ पे जो question पूशा गया है क CO2 ठीक है carbon dioxide सुत्र वाले carbon dioxide की electron बिंदू सनचना लिखें इसमें कितने सनयोजी आबंद है तो देखिए इसमें जो है दो सनयोजी आबंद है ठीक है इसमें सनयोजी आबंदों के संक्या कितनी है दो है यहाँ देखिए ओक्सिजन के पास कितने electron होते है औक्सिजन के पास ज तो आपको क्या करना है तो ऑक्सिजन के साथ में ऐसे आड़ गो ऐसे तरह से बना देना है उसके बाद कारवन के पास चार गो इस तरह से दे देना है उसके बाद इस तरह से तो यह क्या हो जाएगा और उसके बाद आपको लिग देना कि ओ डबल बाउंड हो जाएगा सी उसक इसके योगी का उपयोग अधिक तर्कारियों में इंधन के रूप में क्यूं किया जाता है। नियंत्रित किया जा सकता है ठीक है तो इस प्रकार से आपको आंसर दे देना है अगला है कि एथनाल से एथनाईक अमले में परिवर्टन को ऑक्षी करन अभी किरिया क्यों कहते हैं तो इसका आंसर इस प्रकार देना है कि इस अभी किरिया में ऑक्षीजन की विर्धी और हैड प्रोजन की कमी होती है इसलिए एथनॉल से एथनाइक अमल में परिवर्थन को आख्षी करन अभिकिरिया कहते हैं उसके बाद इसका जो है फोर्मूल आपको लिख देना है कि CH3CH2OH जो की एथनॉल है उसके बाद चारिये KMNO4 पलस उसमा के साथ जो है इसके साथ जो है संधर में जो है इसकी अभिकिरिया कराई जाती है तो CH3COOH पलस H2O यानि एथनाइक अमल और जल का जो है निर्मान होता है ठीक है इस प्रकास आपका अनुसुतर इसका जो है फर्मूला लिख देना है चलिए अगला यहाँ पर कोशन देखिए हैं कोशन पुछा गया है कि एथन अमल से अस्टर कैसे बना जाता है देखिए दोस्तों मैंने आपको अफ्लाइन क्लास में यह कुछन दा को कराया है और बार-बार मैंने बोला भी था कि इसको जो है आप अच्छे से रख लेजेगा कि एथनाइट से अस्टर कैसे बना जाता है यह कुछन दापके बोर्ड में आएगा ठीक है देखे इसका अंसर इस प्रकार लिख देना है कि एथोनाईक अमलिक किसी अमलो उत्रेरख की उपस्तिती में परिसुद्ध एथोनाल से अभिक्रिया करके एस्टर बनाते हैं जिसका फोर्मुला यहां पर इस प्रकार दिया गए इसको इसी तरह से लिखना 5 प्लस O2 तो यह आपका एस्टर का फोर्मुला है यह प्राप्त किया जाता है ठीक है चले अगला कोशन देखे तो यहां पर पूशा गया है कि एथोनाईक अमल कार्बोनेट एवं हार्डोजन कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया कैसे करता है तो देखे इसका अंसर इस प्र मुला दे देना है पहले था एथोनाईक अमल कार्बोनेट का तो इसका इदना है तो देखे तो यहां लिदना है 2CH3COOH पलस NA2CO3 तीरचीन 2CH3COO NA पलस H2O पलस CO2 उसके बाद दूसरा जो है विक्रिया लिख देना है कि CH3COOH पलस NA2CO3 तीरचीन CH3COO NA पलस H2O पलस CO2 ठीक का फॉर्मूला इसमें लिख देना है ठीक है चलिए अगला यहां पर देखें आपको पूछा गया रहे कि एथोनाईक क्या है सोरी यह एलकाइन क्या है देखें मैंने आपको पहले भी प्रताया था ना कि कार्बनिक करन्ट चैप्टर में जो यह एलकान यह लकीन और यह का फॉर्मूला है आप उसको अच्छे से आट लेंगे और साथ ही इसकी परिभासा को भी याद कर ले जाएगा ठीक है यहां पर जो कुछा गया है काफी इंपोर्टेंट है भी बियाए कुछिंस है देखें एलकाइन क्या है इसका समाने रसानिक सुत्र लिखें सबसे सरल एल अक्ट्रोनिक संचना लिखें इस एलकाइन का उपयोग बताईए इसका अंसर लिखनाना है कि वैसे और संदित हैड्रोकारवन जिसमें दो कारवन परमानू आपस में त्रिबंद द्वारा जूड़े होते हैं यानि कि इसका जो है ट्रिपल मांड होता है उसको क्या कहते है एलकाइन कहते हैं इसकी समानी सुत्री क्या होती है सी एन एच टू एन माइनस टू यानिक यह क्या होता है माइनस में रहता है एलकेन में क्या होता है प्लस होता है और एलकीन में सिर्फ सी एन एच टू एन होता है ठीक है तो याद रखेंगे तीनों का फॉर्मूला अपलो नियुए से भी जाना याता है इसका अलक्ट्रोनिक सन्यास के बारे में आपको बताना आउल zwischen सनस्टना के बारे में हो जाए ऊसके बादे कि यहाँ पर दोंघे स्के डिफिया second दोंड है यह आप देख रहे हैं यह दो कार्बन उपयोग बताना है तो लिख देना है कि कच्चे फलों में कृत्रिम रूप से पकाने में अगर आप लोग आम हो गया केला हो गया और भी कुछ ऐसे फल है जिनको पकाने के लिए हम जो पदार्थ का उपयोग करते हैं जो कि दुकान में असानी से मिल जाता है उसी को हम करने में जो कि बैलनिंग के कारी में किया जाता है ठीक है चलिए अगला कुछिन है देखिए काफी इंपोर्टेंट है बीबी आए कुछिन है आप इसको अच्छे से याद कर लिजेगा देखे कोशन यह पूछा गया कि साबून और अपमार्जक में तीन अंतर लिख है तो तो देखे साबून में लिख देना है कि साबून लंबी सिंकला वाले कार्बुसलिक अमलों के सोडियम लवन होते हैं अपमार्जक सलफोनिक अमलों के सोडियम लवन होते हैं तीक है उसका बाद लवन में साबून में लिख देना है कि इसमें मैनस COO मैनस NA पलस आयन होते है और इसमें लिख देना है इसमें आइनिक समू मैनस CO3 मैनस Na पलस होता है ठीक है? देखें, दोनों में क्या है? इसमें CO3 है इतना से याद रखेगा चलिए इसका जो है अगला पॉइंट आगको तिस्रा पॉइंट में आंसर रखताना है कि जो है साबून में ये कठोर जल से अ यानि कि कह सकते हैं कि कठोर जल में अच्छी दुलाई यह कर सकते हैं अपमार जग चलिए अगला कुशिन देखें यहां पर एक टीस नंबर है कहता है निम्न योगीकों की नाम दे तो इसका निम्न योगीकों का पर सिर्फ नाम लिख देना है देखें पहला याप पे कहह रह जागा ब्यूटनोन तो इसका फर्मूला जागा C2H5COCH3 ठीक है उसके बाद तिसरा कह रहा था कि मिध्यान से विद्पन एक एलकोहल तो यहां पर आपका इसका लिदर है मेथनॉल ठीक है मेथनॉल हो जागा यह जूट जाएगा तो क्या हो जागा CH3OH ठीक है CH3OH चलिए चौ को यहां पर प्रोपैन से विद्पन पूछ रहा है तो यहां पर प्रोपाइन अमल आपको लिख देना है कि क्या लिखना है प्रोपाइन अमल इसका फर्मूला होता है C2H5COOH ठीक है यह आपका फर्मूला हो जागा देखें पाचवा यहां पर कोश्ण यो का पुछा जा आइसी का कि एथनोल सिके चारिये पोटेसियम पर मैगनेट पर मैगनेट के साथ उपचयन यानि कि आक्षी करन से प्राप्त योगिक तो इसका हो जागा एथनो आइक अमल इसका फॉर्मॉला नहीं देना है यह सभी जो है जो मैंने अभी यह आपे बताया है इस सभी का फॉर है ठीक है चलिए अगला कुशन देखें 32 नंबर कहता कि इन योगिकों का आई यू पी एक नाम लिखें ठीक है यह जो कुशन आफ देख रहे हैं यह क्या है देखें यहाँ पर है CH2 ठीक है यहाँ पे CH CH OH है तो यहाँ पे देखे यहाँ पे कार यह जो है यह जो पहला दिया गया है एक नमबर में यह क्या है मिथनोल का यह आइव पेक नम है यह जो है संतिना सुत्र मिथनोल का है दुसरा देखे H है फिर C है O जो है डबल मौंड में है OH है तो यह क्या है मेथनाईक अमल है यह क्या है भी नममर का मेथनाईक अमल और C नममर जो है तो यहाँ आप milde चॉल 2008 है यह क्या हो जागा यह हो जागा dyspin subconscious यह क्या होजागा बड़का नामकरन कैसे करेंगे ? देखिए नंबर दो दिया गे है नीए ब्रोमो एथान हो जागा जिसके आप लोग क्या करेंग मैंद करेंगे इसलिफान ऐबधी हटा देना है क्यी हो जागाा ? उसके बाद उपर में ह Mick दिया है double bound में ओ दिया है यह क्या हो जागा अभी मैंने बता है बत इस नंबर में तीक है तो इसका हो जागा CH CH HO ठीक है CH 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 हो जाएगा ठीक है मेथनोल का हो जाएगा ठीक है याद रखेगा तो यह कर के हो जागゃ, देखे ये क्या है? गो है? यह देखे, ह्डट पहले देखे हकसाइन का होता है यह किषी है? यानि कि 6 कि नहीं है? देखे, मैं आपको बता जिए तब फिर except से यहां पर है, तीट की समझेगा ह्ड़काहीए है? 6 गो है और H क्या गो है H जो है 10 गो है तो यह किसका formula होता है यह होता है hexine का आप यह formula लिख दिखेगा यह आप इस formula के भी लिख सकते हैं ठीक है यह आप इसको लिखें यह इसको लिखें दोनों आपको जो है answer आपको मिल जाएगा चलिए आपको जो है इसका अंक मिल जागा नंबर नहीं कटेगा ठीक है चलिए अगला कोशन देखिए 24 नंबर कहता है निन प्रियाकात्मक समों के नाम लिखें तो देखिए यह जो पहला यहां पर दिया गया न कार्मन के साथ में टीक है तो यह क्या हो जागा मैं आपको इसका नाम बताते चलता हूँ तेखिए इसका हो जागा यह कीटोन हो जागा बी हो जागा आपका कार्बोसलिक अब्ल यानि कि सी डाबल ओ एच मैनस में है उसके बाद मैनस चारों का नाम आप लोग याद रखेंगा ठीक है चलिए 25 लिखे इसका पहले आपको याद ही हो का चलिए मैं आपको बताते चलता हूं देखे सबसे पहले प्रोपैन का देखेंगे तो यहां पर दिखे प्रोपैन का जो है इसका अनुशुत्र क्या होता है क्या है एकल बंदन होता है तो सब में क्या करेंगे एकल बंदन डालेंगे च क्या गो तेन गो दिखेंगे 8 लिख देंगे कहीं बठा देंगे कर्बन के साथ में ठीक है उसके बाद दिखे एथीन ये कौन सा है एथीन जो है ये कौन सा है देखे एथीन का फॉर्मूला होता है C2H4 ठीक है ये क्या है अपने बने बढबन लगाना है और है आच जो है आपको चारगो इस तरी से जो है लिख देना है ठीक है चलिए अगला यहां पर देखे एथाइन है एथाइन का देखे यह जो है एलकाइन का पर्थम सद्धेस है जिसमें के दो कार्मन परमानों के बीच दे है ट्रिपल बाउंड होता है तो इसमें क्या करना है इसका सबसे पहले िस ट्रिफल लिख देना है उसके बाद गोग्म में दीखे दोसतों यह जो है यह क्या है आपका एकल बंदन में आता है इसमें एकल बंदन और H क्या गो है 5 गो है और O H एको है तो क्या लिखेंगे यहाँ पर पाँज गो वेवस्तित कर देंगे उसके बाद यहाँ पर सिर्फ डारेक्ट O H लिख सकते हैं या O-H इस तरह कर से लिख सकते हैं डियास देकर ठीक है तो चलिए अगला कुशन अगला इसी में दिया गया ह से ओढ़ल से लिए अनुसुत्र लिख देना सीखेंगो pomps स्क्रावणा क्या सबते हैं सिक्का पॡ़ोसिक ना है 11 और फिर उसके बाद सी के साथ लक्ना के साफ बांड हो जागा क्योंकि ना double bond होता है तो प्रोपनों का फॉर्मूला क्या होता है यह भी क्या है एन पढ़तीय में आता है तो प्रोपनों का फॉर्मूला होता है CH3 COCH3 यह हो गया तो इसके साथ में दिखेगा यहां पे कि इसका कार्बन क्या गो है कार्बन एक दू तीन गो कार्बन है तो तीन गो कार्बन यहां पे लिखेंगे देखो एक दू तीन गो लिखे न वो इसके पाद हैट्रोजन क्या गो है यहां पे तीन और यहां पे तीन क् इस carbon के पास तीन को hydrogen दिजेगा और इस carbon के पास तीन को hydrogen और O बच गया तो double bound करके यहाँ पे O लिख देंगे इस तरह से ब्यवस्तित कर देना है ठीके उसके बाद दिखे बैंजीन तो बैंजीन का formula आप लोग तो याद ही होगा ठीके बैंजीन में क्या होता है कि दो carbon प्रमा को इस तरह से बैंजीन का लिख देना है उसके बाद एच लिख देना है ठीके और इस तरह के से भी आप रचना दे सकते हैं जो कि यहां पर दर्साय गया इस प्रकार से भी आप लोग दे सकते हैं चलिए तो दोस्तों आई होप कि इस वीडियो में जितने भी मैंने questions बताए हैं आप सब इस वीडियो को जो है पूरान तक देखे हैं और दोस्तों आपने copy में not कर लिए होंगे अगर आपने अभी तक not नहीं किये है तो जल से जल इसको not कर ले जागा साथ इसको revision करके जाएगा क्योंकि इस से जो है आपके board exam में काफी जादा question इस बार touch होने वाली ह है और इस बार काफी question आपके board exam में आने वाला है ठीक है तो जले दोस्तों इस वीडियो में बस इतना है नाक्स्ट वीडियो में